Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel LearningWithPace. हम लोग इस चैप्टर का भी लास्ट टॉपिक करेंगे, thinking about time and historical periods. देखो, अगर हम बीते हुए टाइम की बात करें, बीते हुए समय की बात करें, तो वो एक हिस्ट्री बन जाता है, राइट? तो अगर हम हिस्टोरियंस की बात करें तो वो बीते हुए टाइम को या हिस्ट्री को ऐसे नहीं देखते जैसे कि अगर क्लॉक की हम बात करें तो घड़ी में क्या होता है, आवर्स बीतते रहते हैं, कैलेंडर में क्या होता है, डेज बीतते रहते हैं, साल बदल जाते हैं। सो कहने का मतलब है हिस्टोरियंस ना इस टाइम को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं जो बीत गया। एंड ये कहते हैं कि जो ये बीता हुआ टाइम है जिसे हम हिस्ट्री कह रहे हैं, ये ना सिर्फ passing of hours, passing of days and passing of years की बात नहीं है, बल्कि टाइम से हमें बहुत सारी चीजें जानने को मिलती हैं। जैसे कि time reflect also changes in society and economic organisation. Time से हमें ये पता चलता है कि भाई उस पर्टिकुलर सोसाइटी में सोशल एंड इकोनॉमिक चेंजेस कितने हुए थे। इसके अलावा टाइम से ही हमें ये पता चलता है कि लोगों के जो आइडियाज़ हैं, जो लोगों के पर्सपेक्टिव हैं एंड लोगों के जो बिलीफ हैं, मतलब जो विश्वास हैं, तो लोगों के आइडियाज़ एंड बिलीफ में कितनी परसिस्टेंसी थी, मतलब कितनी स्टेबिलिटी थी। परसिस्टेंसी का मतलब होता है स्टेबिलिटी। एंड फिर हमें टाइम से ये भी पता चलता है कि लोगों के आइडियाज एंड बिलीफ में कितना ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, मतलब कितना बदलाव हुआ है। ठीक है, तो हमें ये पता चलता है कि आइडियाज एंड बिलीफ में कितनी स्टेबिलिटी एंड बदलाव हमें देखने को मिलते हैं। पर ये पता किससे चलता है? ये उस हिस्ट्री से जिसे हम बीता हुआ कल कह रहे हैं। The study of time is made somewhat easier by dividing the past into large segments. तो यहाँ पर कहा गया है कि जो समय बीत गया, अगर आपको उसकी स्टडी करनी है तो पास्ट को हमें डिवाइड करना पड़ेगा लार्ज सेगमेंट में, जिसे हम कहेंगे पीरियड्स। अब पीरियड्स में जैसे कि यहाँ पर एंशिएंट टाइम पीरियड की बात हो रही है, मिडिवल टाइम पीरियड की बात हो रही है, और आगे जाकर हम एट्थ क्लास में मॉडर्न टाइम पीरियड की बात करेंगे। ठीक है, सो कहने का मतलब है कि अगर हमें इस बीते हुए कल को पढ़ना है तो हमें इस पास्ट को लार्ज सेगमेंट में डिवाइड करना पड़ेगा, जिसे हम क्या कहेंगे, पीरियड्स कहेंगे। अब पीरियड्स का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो टाइम पीरियड, वो समय जिसके सेम कैरेक्टरिस्टिक थे, उनको हम एक कैटेगरी में डाल देंगे। तो अगर आप ancient and medieval time period में देखोगे तो दोनों में आपको लार्ज डिफरेंस देखने को मिलेगा। ओके, In the middle of nineteenth century, अगर नाइनटीन सेंचुरी के मिडिल टाइम पीरियड की बात करें तो जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस थे, अब यहाँ पर ध्यान देना ब्रिटिश हिस्टोरियंस की बात हुई है, ठीक है। ब्रिटिश हिस्टोरियन का मतलब वो हिस्टोरियंस जो ब्रिटिशर्स थे, तो उन्होंने भी यहाँ पर आकर पास्ट की स्टडी की, राइट। तो उन्होंने क्या किया कि ये हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो है ना, इसको तीन पीरियड में बांट दिया। तीन पीरियड में कैसे बांटा? हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश। अब इसका मतलब क्या है? अब जब आप एंशिएंट टाइम पीरियड की बात करते हो तो ब्रिटिशर्स ने ये कहा कि उस टाइम पीरियड में रूलर्स जो थे वो हिंदू थे, तो इसीलिए इन्होंने क्या कहा, जो एंशिएंट टाइम पीरियड है वो हिंदूज का था। फिर इन्होंने मिडवल टाइम पीरियड में क्या देखा कि मुस्लिम रूलर्स ज्यादा रहे, तो इन्होंने इस टाइम पीरियड को मुस्लिम नाम दे दिया। एंड फिर इन्होंने कहा, जैसे कि आप एट्थ क्लास में पढ़ोगे कि मॉडर्न हिस्ट्री में आप देखोगे कि ब्रिटिशर्स का टाइम पीरियड रहा। तो अब देखो ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने जो है हिस्ट्री को डिवाइड किया हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। और हम कैसे पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं ancient, medieval and modern. Whereas अगर ब्रिटिश हिस्टोरियंस की बात की जाए तो उन्होंने हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश इन तीन पीरियड्स में डिवाइड किया था। अब आपको आया समझ में कि क्यों डिवाइड किया था? अगर हम एंशिएंट की बात करें तो इन्होंने कहा इस टाइम पीरियड में हिंदू रूलर्स थे, ठीक है, तो इसीलिए इसे हिंदू टाइम पीरियड बोल दिया गया, जो आप सिक्स्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो। अब आप सेवेंथ क्लास में मिडिवल टाइम पीरियड पढ़ रहे हो, ठीक है, सेवेंथ क्लास में, तो इस टाइम पर इन्होंने कहा कि मुस्लिम रूलर्स ज्यादा थे। फिर जब आप एट्थ क्लास में जाओगे ना तो आप मॉडर्न टाइम पीरियड पढ़ोगे तो ब्रिटिश रूलर्स ज्यादा थे। तो इसीलिए इस बेसिस के हिसाब से, रूलर्स के शासन काल के हिसाब से इन्होंने इस पीरियड को डिवाइड किया था हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। Okay, now this division was based on the idea that the religion of rulers was only important historical change. अब देखो, ये जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश में डिवाइड कर दिया हिस्ट्री ऑफ इंडिया को, ये गलत था। क्यों गलत था? क्योंकि भाई हिस्ट्री सिर्फ राजा के और राजा के रिलीजन के बारे में थोड़ी ना है। हिस्ट्री में तो बहुत सारी चीजें अदर ऐसी होती हैं जो सिग्निफिकेंट हैं, जैसे कि, अ, उस टाइम पीरियड की इकोनॉमी, उस टाइम पीरियड की सोसाइटी, उस टाइम पीरियड में लोगों का कल्चर, वो भी तो मैटर करता है। सिर्फ राजा के ही बारे में थोड़ी ना है history. So such a division, मतलब जो ये ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने ये डिवीजन किया ना, इसमें किस चीज को इग्नोर किया गया? हमारे सब कॉन्टिनेंट के रिच डाइवर्सिटी को, क्योंकि सिर्फ हिंदू मुस्लिम और ब्रिटिश थोड़ी ना थे हिस्ट्री में, इनके अलावा अदर रिलीजन भी थे एंड सबके अपने अलग कल्चर, अलग लैंग्वेज थी। तो कहने का मतलब है ये जो डाइवर्सिटी हम देख रहे हैं ना आज के टाइम पर, ये पहले भी थी। तो ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने डाइवर्सिटी को इग्नोर कर दिया था, ठीक है। बस उन्होंने इस पीरियड को बांटा किस चीज के हिसाब से? रूलर्स के रिलीजन के हिसाब से, जो कि गलत था। Okay, तो जिस टाइम पीरियड में ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने पास्ट हिस्ट्री को बांटा हुआ था उसको ना आज के टाइम पर बहुत ही कम हिस्टोरियंस फॉलो करते हैं। ज़्यादातर हिस्टोरियंस, अ, बीते हुए टाइम पीरियड के इकोनॉमिक एंड सोशल फैक्टर को पढ़ते हैं। सो, कहने का मतलब है कि अगर हम ब्रिटिश हिस्टोरियंस के टाइम पीरियड को फॉलो करेंगे ना तो हमें पास्ट हिस्ट्री के बारे में उतना अच्छे से पता नहीं चलेगा। सो बेटर है कि हमें उस टाइम पीरियड के इकोनॉमिक एंड सोशल फैक्टर्स को ध्यान में रखकर पास्ट की स्टडी करनी चाहिए। जैसे कि अगर हम उस हिस्ट्री की बात करें जो आपने ऑलरेडी सिक्स्थ क्लास में पढ़ ली है, एंशिएंट टाइम पीरियड, तो उसमें हमने पढ़ा हंटर गैदरर्स के बारे में, अर्ली फार्मर्स के बारे में एंड उन लोगों के बारे में जाना जो टाउन एंड विलेजेस में रहते थे। अर्ली एम्पायर्स के बारे में पढ़ा, अर्ली किंगडम्स के बारे में जाना। अब इस, अ, साल आप क्या पढ़ोगे? मिडिवल हिस्ट्री पढ़ोगे। तो मिडिवल हिस्ट्री में आप जानोगे कि किस तरीके से पेजेंट सोसाइटीज का स्प्रेड होता है एंड इन्हीं पेजेंट सोसाइटी में फिर आप इकोनॉमिक डिफरेंसेस भी देखोगे, इसके अलावा सोशल स्टेटस में भी डिफरेंसेस देखोगे। कुछ पेजेंट अमीर होते गए, कुछ पेजेंट जो है वो, अ, बिल्कुल लो क्लास में चले गए। इसके अलावा इसी टाइम पीरियड में आप बहुत ही बड़े एम्पायर्स के बारे में पढ़ोगे, पैन रीजनल स्टेट के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, जो कि च-, अ, जैसे चोलास हो गए एंड सुल्तान्स हो गए। ओके, सो आप इस तरीके से बड़े-बड़े एम्पायर के बारे में पढ़ोगे एंड ये बड़े एम्पायर जो बने थे ना, sometimes at the cost of pastoral and forest people, क्योंकि पास्ट्रल एंड जो फॉरेस्ट पीपल थे इनको तो बहुत सप्रेस किया गया ना। फॉरेस्ट पीपल को तो माइग्रेट होना पड़ा था क्योंकि इनके फॉरेस्ट को क्लियर करा दिया गया था। पास्ट्रल पीपल वो हुए जो चरवाहे होते हैं, जो कैटल को रियर करते हैं एंड ये लोग घुमंतु होते हैं, एक जगह पर ये लोग, अ, जो है स्टेबल नहीं होते, ठीक है, ये घूमते रहते हैं। तो इनके कॉस्ट पर जो है बड़े-बड़े इंपीरियल स्टेट बनाए गए। Now the development of Hinduism, इस टाइम पीरियड में आप हिंदुइज्म एंड इसके अलावा इस्लाम जो रिलीजन है इनके डेवलपमेंट के बारे में भी पढ़ोगे एंड आप ये भी जानोगे कि किस तरीके से यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज का अराइवल होता है एंड यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज में आप, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ोगे जो कि आप एट्थ क्लास में जाकर पढ़ोगे, ठीक है। These thousand years of Indian history witnessed considerable change. इन हजार सालों में हमें बहुत सारे कंसिडरेबल चेंजेस देखने को मिले। सो आफ्टर ऑल अगर हम सिक्सटींथ एंड एटीन्थ सेंचुरी को अगर हम एट्थ एंड इलेवेंथ सेंचुरी से कंपेयर करें तो हमें बहुत सारे डिफरेंस देखने को मिलेंगे। So therefore describing the entire period, इसीलिए अगर हम सोचो कि अगर हम सिक्सटीन्थ, एटीन्थ, एट्थ एंड इलेवेंथ इन सारे पीरियड को एक साथ यूनाइट करें तो क्या हमारे लिए ये समझना आसान होगा कि कौन से पीरियड में क्या कुछ हुआ था? नहीं ना। तो जो डिफरेंट पीरियड्स हैं उनको हमें अलग से पढ़ना होता है। जैसे कि अभी हमने ऊपर क्या जाना, ऊपर हमने Ancient and medieval time period के डिफरेंस की बात की थी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, फिर भी अगर आप भूल गए हो तो ये जो हमने बात की यहाँ तक, ये एंशिएंट टाइम पीरियड की थी। फिर इससे आगे यहाँ पर जो हमने बात की ये मिडिवल टाइम पीरियड की थी, ठीक है। तो इन दोनों में हमने डिफरेंस देखे। अब अगर हम medieval and modern time period की बात करें तो इनके बीच में भी हमें कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है, मतलब डिफरेंस देखने को मिलता है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है डिफरेंस, या ये कह लो एक दूसरे से अलग। Modernity carries with it a sense of material progress. अब मॉडर्निटी में मतलब मॉडर्न टाइम पीरियड में हमें ये देखने को मिलता है कि भाई इस टाइम पीरियड में काफ़ी सारे, अ, मटीरियल प्रोग्रेस हुए थे, भौतिक प्रोग्रेस हुए थे, टेक्नोलॉजी बहुत, अ, मतलब ज़बरदस्त हो गई थी। इसके अलावा इंटेलेक्चुअल एडवांसमेंट हमें देखने को मिलता है। So this seems to suggest that medieval period was lacking in any change or whatsoever, but of course we know that this was not the case. अब मॉडर्न पीरियड में हम ये पढ़ रहे हैं कि भाई बहुत सारे mat-, material and intellectual advancement हमें देखने को मिला, बट इसका मतलब ये नहीं था कि मिडिवल टाइम पीरियड में कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ था। हमें मिडिवल टाइम पीरियड में भी डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं, लेकिन मॉडर्निटी में या मॉडर्न टाइम पीरियड में उससे थोड़े से और एडवांस लेवल के हमें, अ, डेवलपमेंट देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो, जो ये हजार साल हैं, ये जो थाउजेंड ईयर्स हैं, हमें ये देखने को मिलता है कि हमारे सब कॉन्टिनेंट की सोसाइटी में बहुत सारे ड्रेस्टिक ट्रांसफॉर्मेशन हुए। इसके साथ साथ इकोनॉमी में भी चेंज हुए। हमारा सब कॉन्टिनेंट इकोनॉमी में फ्लरिश हुआ, प्रोस्पेरिटी आई। अब इसी प्रोस्पेरिटी ने यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज को अट्रैक्ट किया। अब यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज में आप देखोगे कि British traders, French traders, Portuguese traders, ये सब यहाँ पर आने की कोशिश करते हैं एंड यहाँ पर ये सब अपना सिक्का जमाने की कोशिश करते हैं। So as you read in this book, look out for sign of change. आपको हर चेंज के बारे में जो यहाँ पर साइन दिए गए हैं उस चीज को आपने समझना है, हर साइन को समझना है। इसके अलावा जो भी हिस्टोरिकल प्रोसेस हुए उस चीज को समझना है। इसके अलावा आपको कंपेयर करते चलना है पास्ट, अ, जो हिस्ट्री रही है एक दूसरे से, हर एक पीरियड को आपने कंपेयर करना है। जैसे कि अगर हम बात करें कि मिडिवल टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो हमें उसको एंशिएंट से कंपेयर करते चलना है। फिर हम मॉडर्न टाइम पीरियड की अगर बात करेंगे तो हमें मॉडर्न टाइम पीरियड को जो लास्ट के दो पीरियड हैं एंशिएंट एंड मिडिवल उनसे कंपेयर करते चलना है। तो ये जो कंपेरिजन है ना, अगर आप ये करते चलोगे तो आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होंगी। इनफैक्ट आज के टाइम पर भी अगर आप देखोगे तो आप ये देखो कि कितना चेंज हुआ है या फिर सबका सब बिल्कुल सेम है। तो आप कह तो नहीं सकते कि सबका सब सेम है। जैसे कि आप अपने टाइम पीरियड की, अपने मम्मी पापा के एंड अपने दादा दादी के, अपने नाना नानी के, परदादा परदादी के टाइम पीरियड की भी अगर आप बात करोगे ना तो आपको देखने को मिलेगा कि कुछ एक सालों में ही इतना बदलाव हो जाता है, जबकि यहाँ पर तो हम फिर भी हजारों सालों की बात कर रहे हैं, ठीक है।
चलिए अब हमारा जो ये टॉपिक है ये कंप्लीट होता है, पूरी सेवेंथ क्लास की जो ये हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है ये कंप्लीट होता है। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इसके अलावा मेरे साथ टेलीग्राम Instagram पर जुड़ सकते हैं, दोनों की आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी एंड डिस्प्ले बॉक्स पर भी आपको दिख रही होगी। Thank you so much for watching this video. पहली बार आए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। Thank you, bye bye.